सीधे रुख करना चाहेंगे हम राकेश सिन्हा का। राकेश जी ने आपने डॉक्टर मनमोहन वैद्य का वो इंटरव्यू सुना और आपने मोहन भागवत जी का भी वो बयान सुना। मोहन भागवत जी के बयान में कहीं पर भी उन्होंने सामान्य नागरिक का जिक्र नहीं किया। अब स्पष्टीकरण में आप कह रहे हैं कि साहब हम तो सामान्य नागरिक और RSS के कार्यकर्ता की तुलना कर रहे हैं, तो झूठ जब पकड़ा गया, गलती जब पकड़ी गई तो यह स्पष्टीकरण आने लग गए।
अभिसार अभिसार जी, आप तो एक अच्छे पत्रकार हैं और आपको मैं उन पत्रकारों मानता हूं जो समझ के साथ चीज़ों को रखते हैं। आप ये बताइए, मोहन भागवत जी ने क्या कहा? संघ की शाखा में अनुशासन प्रशिक्षण दिया जाता है, इसलिए संघ के स्वयंसेवक दो तीन दिन के अंदर भी किसी भी स्थिति का सामना, उसकी व्याख्या देखिए ना, किसी स्थिति का सामना करने तैयार है। सेना को, सेना को तैयार होने में नहीं, सेना को तैयार यानी नई सेना की बटालियन तैयार करने में जब आप, जब रिक्रूटमेंट के लिए जाएंगे, जब उनकी ट्रेनिंग के लिए जाएंगे सामान्य नागरिकों में, तो क्या दो तीन दिन में कर लेंगे? सेना को एक व्यवस्था के तहत जाना पड़ता है। संघ कोई सरकारी संगठन नहीं है, संघ को व्यवस्था के तहत नहीं जाना पड़ता है। उन्नीस सौ बासठ में क्या व्यवस्था के तहत हम गए थे? सरकार ने कहा और 24 घंटे के अंदर संघ के स्वयंसेवकों ने दिल्ली की, दिल्ली में जलापूर्ति, दिल्ली में विद्युत की व्यवस्था, दिल्ली में ट्रक।
तो आप मुझे बताइए, अगर आपकी बात इतनी आसान है, अगर इतनी सरल बात कही है मोहन भागवत ने राकेश जी, तो मुझे बताइए BJP के बड़े बड़े नेता डिफेंड क्यों नहीं कर रहे हैं मोहन भागवत जी को? Amit shah ने टिप्पणी तक नहीं की, 12 घंटे से ज्यादा पहले का बयान है, वो कह रहे हैं मैंने बयान ही नहीं ठीक से पढ़ा। Ram madhav भी यही कह रहे हैं जो खुद RSS से जुड़े हुए थे। आप ये तो देखिए, BJP डिफेंड तक नहीं कर पा रही आपको।
अब देखिए, मैं एक नहीं, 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 BJP के डिफेंस की हमें जरूरत नहीं है। मोहन जी ने कोई गलत कहा ही नहीं तो किसी को डिफेंड करने की क्या जरूरत है। मैं Rahul Gandhi से माफी मांगने के लिए कहता हूं, Rahul Gandhi बताएं अंतिम बार, अंतिम बार सरहद पर कब गए थे Rahul Gandhi?
तो वही तो बात है राकेश जी, मैं वही आपसे कह रहा हूं, जब कुछ गलत नहीं किया, देखिए देखिए राकेश जी, राकेश जी जो आप बात कह रहे हैं ना, सुनिए सुनिए मेरी बात राकेश जी, एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए मेरी बात, एक मिनट सुनिए।
मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए पहले, मेरी तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड जी।
जो आप कह रहे हैं मैं उससे इत्तेफाक रखता हूं, मगर जो बात मोहन भागवत ने कही थी वो उन्होंने ये बात नहीं कही थी। यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। जो आप कह रहे हैं उसकी जमीन है, वो बिल्कुल सही बात है, मगर जो बात मोहन भागवत ने कही थी वो ये बात नहीं है, और ये शर्मिंदगी का सबब BJP के नेताओं के लिए हो रहा है।
मोहन, मोहन, मोहन भागवत नहीं, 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 कोई शर्मिंदगी का सबक नहीं है। मोहन भागवत जी ने कोई गलत नहीं कहा। मैं इतना ही कहना चाहता हूं, Rahul Gandhi संघ से, देश से माफी मांगे। सेना की तुलना उन्होंने संघ से की है, संघ ने नहीं की है। Rahul Gandhi बताएं कि सरहद पर अंतिम बार कब गए थे? राजा राजवारों के परिवार के लोग उन्नीस सौ बासठ में देश जब हारा था, चीन से ह्यूमिलेटिंग डिफीट हुई थी, तो नेहरू कब बॉर्डर पर गए थे बता दें।
चलिए चलिए अखिलेश प्रताप सिंह, मैं मौका देता हूं, इस सवाल का जवाब दीजिए आप।
नेहरू कब सरहद पर गए थे? राहुल गांधी को कोई अधिकार नहीं है संघ से माफी मांगने का।
Rahul Gandhi सेना पर कब, सरहद पर कब गए थे साहब लड़ने के लिए? क्योंकि RSS तो तैयार है तीन दिन में।
अभिसार जी, अभिसार जी, अभिसार जी अभिसार जी, इन लोगों ने सफ़ाई दे करके और बड़ी गलती कर दी। जो रिटर्न प्रेस नोट RSS का वैद्य जी का आया है, इन्हीं की अगर खुशफहमी में मान लो तो जिस काम को सेना, जिस सेना को तैयार करने में सेना छह महीने लगाएगी, ये तीन दिन में तैयार कर देंगे। सेना से बड़े हैं ये। तुलना की ना, फिर भी झूठ बोल रहे हैं, इनके झूठ को भी माने, अरे माफ़ी मांग लीजिए, सारा मामला समाप्त हो जाएगा, गलतियाँ होती रहती हैं, आपको शर्मिंदगी उठाने से बेहतर है, देश से सेना से माफ़ी मांग लें।
हम्म।
एक तरफ़ जम्मू में सेना पे आतंकवादी गोलियाँ चला रहे थे और आप लोग मुजफ्फरपुर में गोलियाँ चला रहे थे।
बताइए राकेश सिन्हा, आप फंसते जा रहे हैं इस आर्ग्यूमेंट में। आप माफ़ी क्यों नहीं मांग लेते हैं राकेश सिन्हा? आप आप बेतुके तर्क दे रहे हैं और उसके चलते आप एक्सपोज कर रहे हैं
ये ये कहाँ का? और अभी तक पाकिस्तान
अरे
अपने आप को।
भेजने वालों की फौज नहीं आई।
राकेश जी,
अरे अभी अभी
अब ये कोई दूसरा होता तो इतनी लंबी पाकिस्तान भेजने वालों की फौज आ गई होती मीडिया पे।
अभी अभिसार जी
ठीक है
इतने जो जो कतराते
अभिसार जी
ठीक है
भाग रहे हैं भाजपा के लोग,
अभि
ठीक है, राकेश
ये
अभिसार जी
सिन्हा माफ़ी मांग लीजिए।
लोग अभी तक कितनों को पाकिस्तान भेज चुके होते।
माफ़ी मांग लेने से आप छोटे नहीं हो
सुन लीजिए सुन लीजिए अखिलेश जी,
इतने लोग आ जाते
सकते हैं।
अखिलेश प्रताप सिंह
जो कमरे के अंदर बातें
कि आप लोग दिखा नहीं पाते
सुन लीजिए अखिलेश
RSS के
कि पाकिस्तान भेजने
प्रताप सिंह जी।
कार्यकर्ता करते हो, अब वो खुले में
वालों की फौज
अरे अभिसार जी अभिसार जी, आप Abhisar ji give the dog bad name and then hang him.
कह रहे हैं। राकेश जी बोलिए।
आप पहले पहले give dog bad name and then hang him, ये प्रिंसिपल Congress पहले से चलती रही है। सेना का सम्मान, सेना के अधिकारी जितनी बड़ी तादाद में रिटायर होने के बाद संघ की शाखाओं में नागपुर के कार्यक्रमों में आते हैं, शायद Congress ऐसा सोच नहीं सकती है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के पास पूर्व सैनिकों का जितना बड़ा विंग है कोई सोच नहीं सकता है। सेना का संघ के प्रति सम्मान कहाँ है बताता हूं।
अरे सन 25 से सन सैतालीस तक कहाँ थे तीन घंटे में तैयार होने वाले?
जब मौरवी में, लातूर में, दिल्ली में बाढ़ आई तो सेना के साथ सहयोग
तीन दिन में तैयार होने वाले
आप फिर इतिहास में जा
कंधे से कंधे मिलाकर संघ काम कर
सन 25 से सन
रहे हैं राकेश सिन्हा,
रहा था। मोहन
सैतालीस में कहाँ तैयार
आप फिर इतिहास
जी ने तो यही कहा,
हुए थे?
में जा रहे हैं।
तीन दिन के अंदर
अंग्रेज़ों के लिए तैयार हो
हद,
हम सेना का सहयोग करने के
रहे थे।
आप आप सीधे से माफ़ी मांग लीजिए राकेश सिन्हा।
लिए, देश की व्यवस्था करने के लिए तैयार हैं। अरे आपके दुष्प्रचार
तीन ओ
मोहन भागवत ने ऐसी बातें नहीं की हैं जो आप तमाम बातें कर रहे हैं।
से संघ यदि संघ माफी मांगता तो हम 1925 से, अरे 1925 से दुष्प्रचार कर रहे हैं।
सबने देखा है। अब इस
दुष्प्रचारवादियों के सामने हम हम झुकने वाले नहीं हैं।
उन्नीस सौ अभिसार जी, RSS की विचारधारा है, RSS की विचारधारा है कि जो शहीद होते हैं वो समाज के आदर्श नहीं बन सकते, वो बेवकूफ़ी करते हैं
ये दुष्प्रचारवादी 1925 से हमारे पीछे लगे हुए, यदि इनकी बात होती तो संघ पर ताला लग जाता। हम फैल रहे हैं, हम सरहद से लेकर सीमा से लेकर देश के केंद्र तक फैल रहे हैं। आप चिंता मत कीजिए, चिंता मत
चलिए
जो शहीद
कीजिए।
चलिए मैं
होते हैं।
देश में दो बार संघ के स्वयंसेवक।
आप दोनों को थोड़ी देर के लिए रोक रहा हूँ, थोड़ी देर के लिए रोक रहा हूँ। देखिए, आपने डॉक्टर मनमोहन वैद्य का भी बयान दिया, उन्होंने जो बात कही उसमें वज़न है, दो राय नहीं है। डॉक्टर मनमोहन वैद्य जो बात कह रहे हैं ना कि उन्होंने कहा कि तुलना हम सामान्य नागरिक और RSS कार्यकर्ता में कर रहे हैं। वैसे हम ये भी जानना चाहते हैं कि क्या सामान्य नागरिक के तुलना में RSS के कार्यकर्ता ऊपर हैं, यह भी एक मुद्दा है। और वो सामान्य नागरिक में कई तरह के लोग आते हैं, तो यह भी एक मुद्दा है अपने आप में।
RSS प्रमुख मोहन भागवत के विवादित बयान पर दो खास मेहमान मेरे साथ बने हुए हैं। आप जानते हैं राकेश जी, आपका स्पष्टीकरण क्यों बेमानी है? यह बेमानी इसलिए है क्योंकि जेनेवा समझौते के तहत भी संरक्षण उसी सैनिक को मिलता है जिसे, जिसने पूरी ट्रेनिंग की हो। तो सवाल यह कि वो बात कह भी क्यों रहे थे RSS प्रमुख? क्योंकि जो आपका तर्क है, जो आप स्पष्टीकरण दे रहे हैं, उसकी कोई जमीन नहीं है। ऐसे ही कोई नहीं घुस जाएगा सेना के अंदर। ना जेनेवा समझौते के तहत प्रोटेक्शन है अप्रशिक्षित लोगों का, चाहे वो RSS का ही क्यों ना हो।
अभिसार जी, ये बताइए, सेना में सिर्फ गोलियाँ ही चलती हैं क्या? सेना के लिए आपूर्ति की व्यवस्था होती है, सेना के लिए अन्य प्रकार की इंफ्रास्ट्रक्चर की व्यवस्था होती है, सेना को सहयोग करने की आवश्यकता होती है। सेना का मतलब सिर्फ यह नहीं होता है कि सरहद पर गोली चलाना। जरूरत पड़े तो हम गोली खाने के लिए, जब देश को ऐसी आवश्यकता पड़ेगी, देश का संविधान, देश का कानून कहेगा और ऐसी आपात स्थिति आएगी तो संघ,
अरे तो आप गोली खाएँगे क्यों जब आप ट्रेंड नहीं है? मतलब आप फंसते जा रहे हैं राकेश सिन्हा जी, आप फंसते जा रहे हैं, अब आप गोली खा रहे हैं अपने सीने पे।
अरे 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 कोई नहीं फंस रहा है, कोई फंस, अभिसार जी, अभिसार जी, अभिसार जी, अभी अभिसार जी सुन तो सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, पहले सुन तो लीजिए।
नहीं, आप आप सोच तो लीजिए आप क्या स्पष्टीकरण दे रहे हैं राकेश जी।
क्यों आप इतने उत्तेजित हो रहे हैं अभिसार जी? आप तो बहुत समझदार पत्रकार हैं। आप ऐसी बात, Rahul Gandhi जैसी बात आप क्यों कर रहे हैं? मैं तो आपकी Rahul Gandhi की तुलना कर दूँगा तो आपका अपमान हो जाएगा। Rahul Gandhi सरहद पर कब गए? संघ, संघ किसी भी स्थिति में जब प्राकृतिक आपदा आता है तो क्या प्राकृतिक, आप मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए।
मगर मोहन भागवत ने सेना का क्या किया? आप मेरी तुलना जिससे मर्जी कीजिए, मगर आप मुझे बताइए ना मोहन भागवत ने क्या किया?
अरे मेरी तीस सेकंड में सुन लीजिए, तीस, तीस सेकंड में मेरी बात सुन लीजिए, तीस, तीस, तीस सेकंड में मेरी बात सुन लीजिए, ती,
आप बताइए मुझे मोहन भागवत जी ने क्या किया? आप जो स्पष्टीकरण दे रहे हैं, मैं आपको चुनौती देता हूँ राकेश सिन्हा, उनके बयान में आप मुझे बताइए कहां उन्होंने सामान्य नागरिक को ट्रेनिंग की बात की, कहां उन्होंने सामान्य नागरिक को RSS के कार्यकर्ता से उसकी तुलना की।
तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड में बात सुन, अरे बा, अरे अरे अभिसार जी, आप Rahul Gandhi की परिपक्वता मैं समझ सकता हूँ, लेकिन आप परिपक्व होकर डिकोड नहीं कर सकते हैं।
ये अब आपका स्पष्टीकरण है, आप फंस गए हैं राकेश सिन्हा।
मोहन भागवत जी ने कहा से, नई सेना तैयार करने में, सेना को तैयार होने में नहीं, सेना तैयार करने में, अरे क्या बात कर रहे हैं?
चलिए बहुत संक्षिप्त में आपका, आपकी प्रतिक्रिया चाहूँगा मैं। अखिलेश प्रताप सिंह, अखिलेश प्रताप सिंह, मेरे पास वक्त तीस सेकंड का है, सिर्फ तीस सेकंड का वक्त है, आपकी प्रतिक्रिया चाहूँगा अखिलेश प्रताप सिंह।
ये खामोश। अभिसार जी, अभिसार जी, अभिसार जी, अभिसार जी, मैं बोलूं,
ये तो राहुल, ये Rahul Gandhi की भाषा बोलेंगे, Rahul Gandhi माफी मांगे, Rahul Gandhi
सुन, सुन लीजिए राकेश
देखो
देश से माफी मांगे।
जी, एक मिनट,
अभिसार जी, ये खामोश, ये खामोश तो मैं बोले अभिसार जी, अरे ये अभिसार जी, अरे खामोश रहिए, गद्दार।
Rahul Gandhi ने देश का अपमान किया है, सेना और संघ का अपमान किया है। क्या खामोश हो जाएँ? सब दिन देश को धोखा देने वाले वंशवादी लोग संघ पर सवाल करेंगे?
अभिसार जी नब्बे साल हो गए इनको, और ये कुर्बानी देने की बात करते हैं, ये गोली खाने की बात करते हैं।
और बासठ में देश की हार के लिए कौन जिम्मेदार है? भारत चीन भारत चीन की जयकार कर रहे थे, माओ के साथ दोस्ती कर रहे थे, देश को सरहद खो दिया, अड़तालीस हजार किलोमीटर जमीन हमने खोया।
इन लोगों ने सिर्फ माफी मांगी है, इन लोगों ने सिर्फ गवाहियाँ दी हैं। इनके वीर सावरकर हो चाहे
शिमला
चलिए
RSS के लोग हो, इन लोगों ने सिर्फ माफियाँ मांगी है।
समझौते में किसने कहा था इंदिरा गांधी को देश देने के लिए?
चलिए
शिमला
इन लोगों ने कभी
मैं, मैं, मैं आप लोगों को
समझौते में हमने नारा
आजादी की
रोकना चाहूँगा, क्षमा
दिया, देश न हारी फौज
लड़ाई से लेके यहाँ
चाहूँगा
न हारी।
तक।
क्योंकि मेरे पास वक्त इतना ही है। अखिलेश प्रताप सिंह ने गद्दार बताया मोहन भागवत को, और इसी तरह की तल्ख प्रतिक्रियाएँ जो हैं Congress की तरफ से और विपक्ष की तरफ से आ रही हैं।
ये है ABP News आपको रखे आगे।